हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक नया वीडियो आज। और इस नए वीडियो में मैं उन ट्वेल्थ वालों के जो ट्वेल्थ में नए नए बैच बना, मैं उनके बारे में बात करूंगा कि वो आ, कैसे अपना ट्वेल्थ भी बेहतर तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं और अगर उनका इलेवेंथ ख़राब हो गया है तो ट्वेल्थ में वो कैसे कर सकते हैं, इस चीज़ पे मैं बात फोकस करूंगा। तो बेसिकली देखो, अभी आप तो ट्वेल्थ में आए हो, इलेवेंथ जनरली सभी के साथ ऐसा होता है जो तुम्हारे साथ हुआ है यार, बहुत सारे भाई, अगर बहुत सारे भाई, क्योंकि इस, इसके पीछे रीज़न ये है कि मैं टेंथ में पढ़ के आए हैं बच्चे और वैसे इलेवेंथ को भी ले लेते हैं और बेसिकली ऐसे चला जाता है। तो ये इस चीज़ पे आ, बिल्कुल टेंशन नहीं लो कि अगर मेरा 11th barbad हो गया तो दूसरे का बहुत बेहतर हो गया हो गया, ऐसा ही लगभग सभी का ऐसा ही रहता है। अभी भी एक साल टाइम है, तुम बहुत कुछ कर सकते हो। एक साल में तुम यार इंडिया का सबसे टफ कंपटीशन आईएएस माना जाता है, उसको भी निकाल सकते हो। तो नीट आईआईटी तो आईएएस के कंपेयर में बहुत ही छोटा है ना यार, ठीक है। इसमें तो बहुत ज़्यादा सीट है, आईएएस में तो 700-800 सीटें होती हैं, 20 लाख स्टूडेंट बैठते हैं। अब तुम सोचो ना, नीट और जेई की अगर बात करोगे तो इसमें तो यार आ, आ, मतलब नीट में अगर बात करोगे, एमबीबीएस की बात करोगे तो 40 से पचास हज़ार गवर्नमेंट सीट है। तो यहाँ से और बेसिकली तुम अभी ट्वेल्थ में पढ़ना कैसे है इस चीज़ पे मैं बताऊंगा। सबसे पहले जो है वो रेगुलर पढ़ाई करो, रेगुलर स्टडी करो। अगर पढ़ने के लिए सीरियस हो, एक बार अगर ट्वेल्थ भी खराब हो गया तो समझो तुम ये जो कॉन्सेप्ट है इलेवन ट्वेल्थ अगर खराब हो गया तो तुम्हें बढ़िया कॉलेज नहीं मिलेगा, और बढ़िया कॉलेज नहीं मिलेगा तो फिर तुम ज़िंदगी में स्ट्रगल ही करोगे, वैसे ही करते रहोगे। तो रेगुलर स्टडी करो। रेगुलर स्टडी का क्या मतलब, ऐसा नहीं किया किसी दिन बीस अठारह घंटे पढ़ लिए फिर चार दिन सो रहे हैं, पढ़े ही नहीं यार। तो रेगुलर स्टडी का मतलब सात आठ घंटे डेली पढ़ते हो और डेली पढ़ो। सबसे बड़ी बात, खुश रहो। जब आप डेली पढ़ोगे तो आपको अंदर से एनर्जी फील होगी, मोटिवेटेड रहोगे और आप अंदर से खुश रहो। जब आप खुश रहोगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से आपका दिमाग काम करेगा। और जो दुखी आत्मा के लोग होते हैं, जो दुखी प्रवृत्ति के लोग होते हैं, जिनकी आत्मा हमेशा चेहरे पे से ही पता चल जाएगा वो दुखी है, तो वो अगर तुम दुखी हो तो फिर तुम नीट और जेई कैसे निकालोगे यार। We should be confident, we should be healthy. आप अच्छा खाओ, अच्छी डाइट लो, अच्छी एक्सरसाइज करो और अच्छा से नीट और जेई की प्रिपरेशन करो, क्योंकि ये कंपटीशन इतना आसान भी नहीं है। चलो, तो दूसरी दू, दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि आप अगर नीट और जेई की तैयारी कर रहे हो और ट्वेल्थ में आ रहे आ गए हो तो एक तो हो गया रेगुलर पढ़ाई करो, दूसरा क्वालिटी एजुकेशन।
क्वालिटी का यहाँ मतलब मेरा क्या मतलब है, कहने का मतलब ये है कि देखो एक बच्चा है जो पूरा सिलेबस पढ़ गया, फिजिक्स में दस यूनिट है, नौ यूनिट है, उस पूरा पूरा कवर कर गया मान लो, और एक बच्चा पाँच ही यूनिट कवर किया, लेकिन जो पूरा सिलेबस पढ़ गया है उस पूरे सिलेबस में से उससे नीट और जेई के एक भी क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं। और एक बच्चा जो पांच चैप्टर पढ़ा है, पांच यूनिट पढ़ा है, और वो पांच यूनिट से जितने भी क्वेश्चन आए वो सब कर ले रहा है, तो अब किस किसका सिलेक्शन होगा तुम बता दो। जो पांच यूनिट पढ़ के गया, जो चार यूनिट पढ़ के गया है, उसका सिलेक्शन हो जाएगा जेईई मेंस या नीट में। और जो दस यूनिट पढ़ के गया है, एक भी सेलेक्ट क्वेश्चन नहीं हो रहा, उसका सिलेक्शन कभी नहीं होगा, उसने क्वालिटी एजुकेशन नहीं पढ़ा। तो क्वालिटी का मेरा मतलब है कि कोई भी चैप्टर अगर पढ़ो या पकड़ो तो उसको तब तक करो, तब तक करो जब तक जेई और नीट का लेवल नहीं अचीव हो जाए, ठीक है। जेई और नीट के क्वेश्चन तुमसे होने लगे, निकलने लगे, तो तुम समझ जाओ कि हाँ यार ये जो मेरी पढ़ाई है वो क्वालिटी एजुकेशन हो गई, बेहतर हो गई। और उसका एक शॉर्ट्स नोट्स बना लो, शॉर्ट फार्मूले बना लो, और वो तुम्हें हमेशा याद रहेगा। तो दो चीज़ हमेशा बात रखो, रेगुलर पढ़ाई करो, रेगुलर नहीं पढ़ाई करोगे तो बैकलॉग होता चला जाएगा, पागल होते चलोगे, फ्रस्ट्रेट होते चले जाओगे, बोझ बढ़ता चलेगा, लास्ट में तुम कहोगे कि ड्रॉप कर लेते हैं, और ड्रॉपर से रिजल्ट आने की प्रोबेबिलिटी तो बहुत ही कम होती है। जो फ्रेश ब्रेन होता है, जो ताज़ा ब्रेन होता है, उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये दोनों बातें याद रखो। बाकी अगर मेरे चैनल से जुड़े रहो, टाइम टाइम से अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट करो, I will try to solve the problem. और सबसे बड़ी बात है यार, एनर्जेटिक रहो, मोटिवेटेड रहो, पॉजिटिव रहो और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखो। Thank you.